दोस्तों, कई घरों में ऐसा होता है, बहू काम कर रही होती है, किचन में आजू बाजू घर का जो काम समेट रही होती है, वहीं पे बगल में बेटी बैठी होती है। बेटी कुछ भी काम करे, अपना नाखून पॉलिश लगाए, अपना बाल बनाए, अपना मेकअप करे, लेकिन उसे डिस्टर्ब करना कोई भी पसंद नहीं करता है। वहीं बहू जो घर के कामों में छिली रहती है, घुसी रहती है, पसीने में तर रहती है, अगर सासू माँ को या पतिदेव को या ससुर जी को या देवर जी को पानी चाहिए होता है, उसके लिए बहू को आवाज लगाया जाता है। अगर सास है तो बहू एक गिलास पानी लाओ, ससुर है तो बहू एक गिलास पानी लाओ, पति है तो पत्नी को आवाज लगाएगा, देवर होगा पति को आवाज लगाएगा, ननद जो अपना काम कर रही होगी मेकअप सेकअप का, वो भाभी को आवाज लगाएगी। वो भाभी दौड़ी दौड़ी आती है, हाँ हाँ किसको क्या चाहिए, और एक घबराती हुई। तो बहुत अफसोस होता है ऐसे घरों के, कई घरों की ऐसी कहानियां हैं और कई महिलाओं के ऐसे कमेंट्स आते हैं जब मैं महिलाओं पे वीडियो बनाती हूँ कि इस दर्द से हम भी गुजर रहे हैं, इस दर्द से हम भी गुजर रहे हैं। तो मैं ये कहना चाहूँगी, क्यों वो क्या बहू किसी की बेटी नहीं है? वो जो पापा की परियां होती हैं मायके में, जिसे माँ बाप एक गिलास पानी का नहीं उठवाते, वही जब ससुराल में जाती हैं तो उन्हें मतलब सबके बोझ तले दब जाती हैं। और वही परिवार चाहता है कि उनकी बेटी जहाँ जाए तो उसके लिए एकल परिवार ढूंढते हैं, जहाँ एक ही लड़का हो, नंद ना हो, देवर ना हो, सास ससुर पहले तो हो ही ना, अगर हो भी तो ऐसे हो कि वो उनकी मदद करने वाले हो। तो ये पक्षपात क्यों? बेटी तो बेटी होती ना, चाहे वो आपकी हो किसी और की हो। जब आप उसका दर्द समझोगे, उसका दुख समझोगे, तो आपको क्यों नहीं समझेगी? सबसे पहले कई बहनों के ऐसे सवाल थे कि हम भी अपने परिवार में अपने उसमें पिसे हुए हैं, हम इस दर्द से बाहर निकले, हम इस घुटन में जी रहे हैं या इस घुटन में पहले जी रहे थे। आज सबसे पहले आपसे मैं कहूँगी, क्योंकि आपको लगता है जिस परिवार में हमें सबसे पहले रीजन ये होता है कि आप जिस परिवार में होते हो, जहां आपको बोला तो प्यार से जाता है, लेकिन उसके अंदर आपको इतना टॉर्चर किया जाता है जो आपको दिखाई ही नहीं देता। आपको लगता ही नहीं कि वो परिवार आपको परेशान कर रहा है। आपको ये नहीं दिखाई देता कि सामने आपकी नंद बैठी है, वो ऐसे फालतू के काम कर रही है। अगर चाहे तो उठ के एक गिलास पानी का ले सकती है, लेकिन नहीं, क्योंकि आप पसीने में नहा रही हो, आप किचन में हो, आप या कुछ और काम कर रही हो, कर तो काम ही रही हो घर का, उसके लिए आपको वहां से दौड़ाया जाता है। तो सबसे पहले मैं बताऊं, जो आपको लगता है ना हम घुटन में जी रहे हैं, हमारा परिवार आ, परिवार दब रहा है और हम कुछ बोल नहीं पा रहे हैं, अगर बोलेंगे तो समाज में हमारी छवि खराब हो जाएगी या लड़ाई झगड़े हो जाएंगे। तो सबसे पहले जरूरी नहीं है इस समस्या का सोल्यूशन आपका लड़ाई झगड़ा ही हो। जो चीज़ें ना खामोश रह के की जाती हैं, वो लड़ाई झगड़ों से कभी नहीं होती है। अगर लड़ाई झगड़ों से चीज़ें निपटने वाली होती तो कब के ये डाइवोर्स जो हो रहे ना, जो परिवार टूट रहे, कभी टूटते ही नहीं। लोग लड़ाई झगड़े कर लेते और वो हो जाते। लड़ाई झगड़ों से ही परिवार टूटता है, लड़ाई झगड़ों से ही बिगड़ता है। आप चुप रह के सोचती, मेरे चुप रहने से परिवार सुधर जाएगा और एक समय आएगा जब ये सब सुधरेंगे तो वो कभी नहीं सुधरने वाले। और सबसे बड़ी बात, आपकी इज्जत नहीं करते, आपकी बेइज्जती करते हैं, हर बार अंदर खाने आपको लताड़ा जाता है, तो कहीं ना कहीं आप खुद जिम्मेदार हैं, वो और कोई जिम्मेदार नहीं है। आप खुद जिम्मेदार हैं इस चीज के कि वो लोग आपका यूज कर रहे हैं, क्योंकि आप बहू हो, आप बेटी नहीं हो। लेकिन आप ये चीज भूल जाती हो कि मैं जिस घर से आई हूँ वहां मुझे एक गिलास पानी का नहीं उठाया दिया जाना चाहिए था। ऐसी सिचुएशन में दो ही चीजें होती हैं, या तो पापा की परियां समझती नहीं है, उस घर में तमाशा कट जाता है, लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, पति को लेके अलग रहने की जिद करती है, जब पति इस चीज के लिए अग्री नहीं होता तो वहां पे डिवोर्स फिनिश, सब कुछ खत्म, फिर आगे कुछ नहीं बचता। और दूसरी सिचुएशन ये होती है कि आप पापा की परी लाडली हो, अगर चुप रह के घुट कर पति की, बच्चों की, बीबी की, माँ की, ससुर की, सास की, नंद की, देवर की, सबकी सुननी है तो भाई घर बचाना है तो चुपचाप बर्दाश्त कर लो। ये दो चीजें आप गांठ पाड़ लेती हो, उसके अलावा तीसरी चीज आपको नजर नहीं आती कि इसका तीसरा रास्ता भी हो सकता है। वो तीसरा रास्ता आज मैं बताऊंगी आपको क्या होता है। वो तीसरा रास्ता ये होता है, जब आपके साथ बहुत प्यार प्यार से चीजें कराई जाती है ना, उस समय आपको लगता है, स्टार्टिंग में जब आप शादी करके जाते हो तो वो घर बड़ा अनजाना सा लगता है। एक दिन, दो दिन, दस दिन लोग आपको बहुत रिस्पेक्ट देते हैं, आपका बहुत ध्यान देते हैं। उसके बाद सारे मेहमान चले जाते हैं, घर आपके ऊपर छूट जाता है, नंद अपनी जगह बैठ जाती है, सास अपनी जगह बैठ जाती है, पति अपनी जगह बैठ जाता है, देवर अपनी जगह बैठ जाता है, और सारा कुछ आपके खोपड़े में डाल दिया जाता है, क्योंकि आप बहू हो, आपका वो घर है, वो घर आपका हो जाता है। फिर फिर सब कुछ आपको करना है, सुबह किचन से लेके बच्चों का टिफिन पैक करने से लेके देवर ननद सबका नाश्ता लगाने से लगे लेके उनके कपड़े धोने से, झाड़ू पोछा बर्तन, जितने घर के काम होते ना वो आपके रह जाते हैं, फिर किसी और के नहीं रहते हो, फिर वो अपने अपने घर के हो जाते, सिर्फ अकेली रह जाती। वहां पे आप गलत होती हो, क्योंकि आप घुस जाती हो, आपको लगता है मेरी जिम्मेदारी, मुझे सब कुछ करना है, तो आप अपने लिए समय नहीं निकालती हो। दिन भर करते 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 और मान दिमाग में इतना प्रेशर लेती हो कि अपने दिमाग में एक जगह बना लेती हो, वो सारा बोझ ना अपने खोपड़े में लेके बैठ जाती हो आप कि मेरी किस्मत ही यही है, मैं तो इतने अच्छे घर की थी, मैंने अपने मायके में कभी कुछ नहीं करा, आज मुझे ये सब झेलना पड़ा। वो सारा उतना करने के बावजूद वो टेंशन अपने खोपड़े में लेके बैठ जाती हो और अपने आप को मानसिक रूप से परेशान कर लेती हो। तो क्यों करती हो? इसके लिए आपको सबसे पहले उनको उनकी जिम्मेदारी का एहसास कराना है। वो आप चुप रह के भी कर सकते हो, उसके लिए लड़ाई झगड़े तमाम चीजें नहीं करनी है। हाँ, जो आपकी जिम्मेदारियां उसे करो। जो नंद बैठी है तो उनको प्यार से समझाओ, भाई जब कर रहे हैं तो ये काम आपका भी होता है। सासू माँ चल सकती फिर सकती, उनकी सेवा करना आपका धर्म है, लेकिन अगर वो खड़ी हैं, नल के पास खड़ी हैं, ग्लास आपसे कह रही पानी भर के दे, तो कहीं ना कहीं आपके आत्मसम्मान को तोड़ा जा रहा है, ठेस पहुंचाया जा रहा है। तो अपनी इज्जत करना सीखो, अपने दिन का एक घंटा अपने लिए अलग से निकालो। उस एक घंटे में आपको किसी को डिस्टर्ब नहीं होने देना है, क्योंकि मैं जानती हूँ महिलाओं दूसरे की जिम्मेदारी निभाते हुए अपने लिए एक मिनट का समय नहीं निकाल पाती है। उस टेंशन में वो मानसिक रूप से इतनी परेशान हो जाती है कि खुद के लिए उनको बोलने को न शब्द रहता, न खाने का समय रहता, न पहन पागल हूँ जैसी स्थिति हो जाती। वो स्थिति अपनी ख़त्म करें। सबसे पहले अपने दिन का एक घंटा अपने लिए डिसाइड करें। अगर ज्वाइंट फैमिली में इतनी सारी जिम्मेदारियां हैं तो एक घंटा अपने लिए निकालें, जिसमें आप एक घंटा घूमें फिरें या अपने लिए समय निकालें, अपने हेल्थ का ध्यान रखें, अपने शरीर का ध्यान रखें, जो पूजा पाठ करते हो ध्यान करें। और जो नेगेटिव चीज़ें हैं, गलत चीज़ें हैं, जो विचारधारा है, उन लोगों का आपके दिमाग में आता है कि ये ऐसा करते हैं, मुझे ऐसा परेशान करते हैं, उनसे लड़ने के लिए रास्ता निकालो कि ये काम तो अकेला मेरा नहीं है, मुझसे पहले भी लोग कर रहे थे ना। जब आप ससुराल में नहीं आई थी तब भी वो घर चल रहा था, फिर अचानक से ऐसा क्या हुआ कि आपके उस घर में जाते ही जिम्मेदारियां आप पे डाल दी गई सब कुछ। तो उसके लिए सबसे पहले अपने मानसिक टेंशन ना लें। हस्बैंड जी आते हैं, आते ही किचकिच ना करें, लड़ाई झगड़ा ना करें। आते हैं, इंसान घर में आता है तो बहुत सारी ऊर्जाएं उसके साथ में आती हैं, नेगेटिव पॉजिटिव कई चीज़ें उसके साथ में अंदर प्रवेश करती हैं। आए तो शांत तरीके से बैठा लें, पानी पिलाएं, रिलैक्स होने दें। क्योंकि मैंने कई औरतों को देखा पति घर के अंदर घुसा नहीं, चुगली करनी शुरू कर दी, आज नंद ने मेरे से ऐसा करवाया, आज सास ने मुझसे ऐसा करवाया, देवर ने ऐसा करवाया। हालांकि आप पूरा दिन करते हो, उसके बाद वो सब किया धरा गुड़ गोबर, क्योंकि आप जो मैन है ना उसका, उसको अपने लिए दुश्मन तैयार कर देते हो जो आपका पति है। आपने चुगलियां करनी शुरू करी, वो तो नहीं देख रहे ना आपने दिन भर क्या किया, वो नहीं देख रहे आपने किसकी कितनी सेवा करी, किसकी कितनी सेवा करी। वहां से सास, जब आपका ये चीजें शुरू होती है, वहां से सास अपनी तरफ से बोलेंगी, नंद अपनी तरफ से बोलेंगी, क्योंकि माँ बहन तो सबको प्यारी होती है, अपनी माँ अपनी बहन, बीबी बाद में आती है। तो पति को लगता है यार जब ये मेरे से चुगली कर रही है तो ये तो दिन भर क्या ही करती होगी, तो उसका दिमाग भी आपकी तरफ एक नकारात्मक सोच रखने लगता है। सबसे पहले पति जी घर में आते हैं, हस्बैंड जी घर में आते हैं, उनको पानी पिलाइए, चाय नाश्ता कराइए, कुछ मत बोलिए एक दो घंटे, क्योंकि इंसान बाहर से आ रहा है, किस स्थिति में आ रहा है, किस हालत में आ रहा है, उसके साथ क्या हुआ पूरे दिन, उस पर बातें कीजिए, आज का दिन कैसा गया, और आप उनके उसके विषय में पूछिए क्या उसके साथ गया, प्यार से पूछिए उस चीज़ को, ताकि वो आपको समझे, उसे लगे कि मुझे समझा जा रहा है, मेरी वाइफ मुझे समझती है। जब पति आपको समझने लगेगा सारी परेशानियां खुद ही हल हो जाएंगी।
उसके बाद आप उनसे प्यार से बात कीजिए। और सबसे पहले तो मैं जो घर में आपकी चीज़ें होती है ना, कभी भी पति से इसकी कंप्लेन ना करें। अगर आपको जीवन भर परिवार बनाना है, रिश्ते निभाना है, कभी भी पति से शिकायत ना करें, क्योंकि अधिकतर जो लड़ाई झगड़ों की जड़ मैंने देखी है, अपनी ज़िंदगी का प्रैक्टिकल अनुभव बता रही हूँ। मेरे पास जितने भी ऐसे मैटर आए हैं तो वो इन्हीं मुद्दों पर आए हैं। सास ने कुछ कहा तो पति से चुगली कर दी, माँ ने कुछ कहा तो पति से चुगली कर दी, बहन ने कुछ कहा पति से, देवर की चुगली। तो बंदा कि कितना झेलेगा यार, उसका भी तो दिमाग है, वो भी तो सोचेगा ये औरत तो चुगली करती रहती है। तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें। हाँ, उनको उनकी ज़िम्मेदारी को एहसास कराएँ। नंद बैठी है और मान लीजिए मेकअप कर रही है, आप किचन में खाना बना रहे हो, आपसे पानी मंगाया जाता है, आप झट से धड़ल्ले से बिल्कुल घबराती हुई वो सब चीज़ छोड़ छाड़ के पानी का गिलास लेके चली जाती ना, तो वहीं से आपका टॉर्चर शुरू हो जाता है। वहीं से लोग समझ जाते हैं कि हम कुछ भी कहेंगे, आप कुछ भी कर रही हो तो उसका कोई मायने नहीं, ये औरत आएगी, ये कुछ भी छोड़ के आएगी, तो वो चीज़ आपका, आप मत जाइए बिल्कुल भी। उनसे कहिए मेरा हाथ, मैं यहाँ काम कर रही हूँ, थोड़ा बिजी हूँ, मेरे हाथ सही नहीं है, अगर मैं किचन में हूँ मेरे हाथ सही नहीं है, आप आके पानी का एक गिलास ले लो। बोलना सीखिए, इस चीज़ पे आवाज़ उठाना सीखिए। आप शुरू से कर देंगे, उन्हें लगने लगेगा कि हमें भी अपनी ज़िम्मेदारी को एहसास करें। देवर ने कहा अरे भाभी मेरे कपड़े निकाल दो, पता है बंदा वहीं पे बैठा है, आप वहाँ से भागती जा रही हो। सास ने कहा ऐसा कर दो, चलो सास ससुर तो माँ बाप उनकी सेवा करना धर्म बनता है, और आ, लेकिन धर्म बनता है अत्याचार सहन करना आपका भी कोई, आपका भी लाइफ है, आपको अत्याचार सहन नहीं करना है। प्यार से सब कुछ होते हैं, उनकी उनकी ज़िम्मेदारी को, क्योंकि औरत बहुत स्ट्रांग होती है, उनकी ज़िम्मेदारी को एहसास करा सकती है। और पति बेचारा तो दिन भर की टेंशन से फिर आपके घर के टेंशनों से लड़े या क्या करे, परिवार का माहौल गलत हो जाता है, कलहपूर्ण माहौल हो जाता है। उस माहौल को आप सुधार सकती हैं। अपने को रिस्पेक्ट दीजिए, आप अपने को रिस्पेक्ट देना बहुत जरूरी। जब तक आप खुद को नहीं समझेंगे ना, अपने लिए स्टेप नहीं लेंगी, तब तक नहीं होगा। अधिकतर महिलाओं का यही होता है कि वो दिन भर काम के बोझ तले ऐसी दब जाती हैं कि छोटे-छोटे कामों के लिए उनको यहाँ से वहां भगाया जाता है, जबकि आप कर सकते हो। हाथ पैर है सब लोग, नंद पता चल रहा है पढ़ नहीं रही, मोबाइल फोन चला रही, अरे भाभी ये कर देना, आज ये खाने का मन है, अगर एक्स्ट्रा कुछ खाने का मन है तो मेरे साथ हेल्प करो, जरूरी नहीं है कि तुम ही बनाओ कहो, हाँ मैं करती हूँ, आइए मेरे साथ हेल्प करें, करते हैं तो क्यों नहीं करेगी, नहीं करेगी तो जाओ फिर बना लो अपना, खुद को थोड़ा सा अपने आप को समय दो, अपना ध्यान दो, क्योंकि ज़िंदगी जब उम्र तीस पैंतीस चालीस साल की उम्र हो जाती है, वहाँ से शरीर कमज़ोर होना शुरू हो जाता है, वहाँ से मानसिक रूप से आप थक चुक जाते हो, शारीरिक रूप से थक जाते हो, वहाँ पे कोई आपका ध्यान रखने नहीं आता है। फिर अपने बच्चे अब वो भी अपना मान करते हैं, वो भी देख रहे होते हैं ना कि आप सबका सुनती हो, तो वो भी कहेंगे अरे एक गिलास पानी लाओ, मेरे बच्चे आते हैं थक के जो स्कूल से, तो मैं पानी वगैरह उनको देती हूँ, लेकिन एक्स्ट्रा टाइम में जब बोलते हैं तो नहीं, अपना काम खुद करना है। स्कूल से आओ अपना लंच बॉक्स निकालो, सिंक में डालो, स्कूल से आओ अपनी जूते निकाल के जगह में रखो, अपने कपड़े उतार के वहाँ रखो, और पाँच मिनट में आप सारा काम फिनिश करो, उसके बाद आप भी फ्री, मैं भी फ्री। तो ऐसा माहौल घर का बनाओ ताकि दूसरा आपको इस माहौल को ख़राब करने में हिम्मत ना करे। सभी का सहयोग से बनता है, अकेले आप लगेंगे पूरे दिन मरेंगी ही, और ज़िंदगी तो आपकी भी है। और दोस्तों कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताना। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिए, कमेंट ज़रूर करना ताकि आपके कमेंट्स में नेक्स्ट वीडियो ला पाऊँ जिससे आपको कुछ सीखने को मिले। तो thank you दोस्तों, मैं मंजू विश्वकर्मा हल्द्वानी उत्तराखंड से महिलाओं के लिए मोटिवेशन देती हूँ, महिलाओं के लिए काम कर रही हूँ, सोशल वर्कर हूँ। अगर नेक्स्ट वीडियो मेरा देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। डेली सुबह आठ बजे वीडियो लेके आती हूँ, उस पर अपना प्यार बनाएं। Thank you, तहे दिल से धन्यवाद। अपना राय जरूर दीजिए ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में जो भी मेरी कमियां रही उसे सुधार कर पाऊँ। ओके, तहे दिल से thank you.